नमस्कार, Capital TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। ब्रेकिंग नाउ में बड़ी खबर संसद की सुरक्षा में हुई चूक को लेकर आपको बता रहे हैं, जहां आरोपियों को कोर्ट से बड़ा झटका लगा है। आज Delhi Police की स्पेशल सेल ने चार आरोपियों को पटियाला के हाउस कोर्ट में पेश किया और पुलिस ने पंद्रह दिन के रिमांड में भेज दिया है। तो वहीं एक और बड़ी खबर आपको बता दें, सातवीं गिरफ्तारी भी इस पूरे मामले में हो गई है। कर्नाटक से आरोपी मनोरंजन के दोस्त को गिरफ्तार किया गया है। इसी के साथ पुलिस ने आज कोर्ट में बताया कि बहुत बड़ी साजिश है, बहुत सारे सबूत भी मिले हैं, आगे आगे बहुत सारी कार्रवाई करनी है, जिसको लेकर रिमांड बढ़ाया गया। इससे जुड़ी तमाम बड़ी खबर और अपडेट आपको देंगे। मेरे साथ चर्चा के लिए जुड़े हुए हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. एक बार फिर से पंद्रह दिन के रिमांड में इन चारों आरोपियों को भेज दिया गया है। आज कोर्ट में क्या कुछ हुआ?
देखिए, कोर्ट में जो कुछ हुआ उस पर मैं आऊंगा, लेकिन इस वक्त की बड़ी खबर मैं आपको बता दूं, Delhi Police के सूत्र ये बता रहे हैं कि Delhi Police अगला मांग करने जा रही है कि ये तमाम जो लोग पकड़े गए हैं, गिरफ्तार हुए हैं, ये जो चार लोग जो अंदर कूदे थे, जो पार्लियामेंट के परिसर के अंदर जिनकी गिरफ्तारी हुई और lalit jha, इन लोगों का नार्को टेस्ट किया जाए, साइको एनालिसिस की मांग Delhi Police की तरफ से की जा रही है। ये इतने शातिर हैं, सबूतों को जिस तरीके से इन लोगों ने नष्ट किया और एक के बाद एक नए खुलासे और सबूत जो सामने आ रहे हैं, तो पूरी साजिश को दुनिया के सामने लाने के लिए, उसको पर्दाफाश करने के लिए Delhi Police स्पेशल सेल अब अगली कार्रवाई कोर्ट से अनुमति लेगी कि इन लोगों का नार्को टेस्ट किया जाए, साइको एनालिसिस किया जाए और कोर्ट अगर इस चीज के लिए राजी हो जाता है, जज साहब अगर इसका परमिशन दे देते हैं, तो ये जान लीजिए कि कई सारे लोग इसमें धरे जाएंगे, पकड़े जाएंगे और सारा जो नाटक अब तक चल रहा है राहुल गांधी का, विपक्षी पार्टियों का, ये सारी मिमिक्री, ये सब खत्म हो जाएगी। एक बड़ी खबर आ रही है, दहशत मचा हुआ है ये लेफ्ट लिबरल कबाल और नक्सली गैंग के अंदर।
सातवीं गिरफ्तारी भी हुई है। कर्नाटक से बताया जा रहा है कि आरोपी Manoranjan D के दोस्त को गिरफ्तार किया गया। कौन है वो, क्या कनेक्शन निकला है और क्यों पुलिस ने ये कार्रवाई की?
देखिए, मनोरंजन एक इंजीनियरिंग का स्टूडेंट था और वहां इसके कई सारे दोस्ती, कई सारे दोस्त, और जिस कमरे में ये रहता था उसमें तीन लोग रह, रहा करते थे। उसमें से एक का नाम है श्री कृष्णा जगाली। ये श्री कृष्ण जगाली ये मनोरंजन के साथ लगातार वो कांटेक्ट में था और ये काम क्या करता है, ये software engineer है और वो बाकायदा इंडिपेंडेंटली कई सारे सॉफ्टवेयर्स डेवलप कर रहा था। मतलब ये मनोरंजन जो ऑलरेडी जॉब कर रहा था, जॉब छोड़ गया, फिर उसके बाद इसने खेती शुरू कर दी। ये एक अच्छी लाइफ जी सकता था, लेकिन दिमाग में अगर कीड़ा घुस जाए ये क्रांतिकारी बनने का, और क्रांतिकारी पे याद आ रहा है कि अभी एक और खबर आई है कि दरभंगा के अंदर lalit jha के घर के बाहर कुछ लोगों ने वो एक आपत्तिजनक पोस्टर्स लगाए हैं जिसमें इनको कोई कायर नहीं, कोई उपद्रवी नहीं, बल्कि क्रांतिकारी बताया जा रहा है कि हीरो के तौर पे उसको पेश किया जा रहा है। कौन लोग आए, कौन लोग चिपका के चले गए, ये सारी चीज़ें उनके परिवार वालों को मालूम नहीं है। परिवार वालों से पूछा जा रहा है तो वो कह रहे हैं कि बहुत सारे लोग मिलने आ रहे हैं, बहुत सारे लोग जो है ये हमारे साथ सहानुभूति दिखा रहे हैं।
नीलम के भी पैतृक गांव में प्रदर्शन हो रहा है समर्थन में।
ये देखिए तो ये पूरा का पूरा वही वो जो ये लेफ्ट लिबरल कबाल, ये जो किसान आंदोलन की तो ये तो कोई बेरोजगार नहीं है।
आज एक मार्च निकाला गया है लंबा।
ये नीलम, ये तो एक कांग्रेस पार्टी के लिए वोट मांगने वाली एक मोबिलाइजर, एक कैंपेनर है। माइक लेकर के लोगों के सामने जो है सरकार के खिलाफ, देश के खिलाफ, हिंदुस्तान की डेमोक्रेसी के खिलाफ ये लोग जहर उगलने वाले लोग हैं। एक और उरई से जो गिरफ्तार हुआ उमेश कुलश्रेष्ठ, वो उसके पूरे फेसबुक अकाउंट को देख के लगता है कि उसको तो ना हिंदुस्तान पसंद है, ना संविधान पसंद है, ना संसद पसंद है, हिंदुस्तान का उसे सिस्टम ही पसंद नहीं है। तो ये तो प्योर नक्सलियों के द्वारा दिमाग में जो जहर बनाया जाता है उसके द्वारा ये लोग पीड़ित लोग हैं, ये वामपंथ के वायरस से ग्रसित लोग हैं, ये बीमार लोग हैं, जिन लोगों के लिए कोई सहानुभूति किसी व्यक्ति को नहीं होनी चाहिए। अब ये जो नई गिरफ्तारी हुई है ये मनोरंजन के कनेक्शन से गिरफ्तारी हुई है। मनोरंजन के साथ ही रहने वाला ये एक टेकी है, और किस तरीके से, और शायद यही तो नहीं है वो जो बार-बार सिम बदलने का, वेबसाइट बनाने का, नई-नई चीजों के, ऐसा कि किसी का कोई चैट ही नहीं मिल रहा है। तो ये जो मदद जो दी जा रही है, टेक्निकल सपोर्ट जो दिया जा रहा था, उसमें कहीं ये शामिल तो नहीं है। हालांकि इसके घर वाले कह रहे हैं कि हमारा हर घर के लोग तो हर जगह यही कहते हैं कि सागर मिश्रा की माँ भी कह रही है कि हमारा बेटा तो सीधा साधा रिक्शा चलाता था, अब ये मालूम चल रहा है कि रिक्शा नहीं चला रहा था, घर में वो साथ-साथ शूज लेकर के आया, माँ को मालूम नहीं चला, घर वालों को मालूम नहीं चला भाई एक जूते लेकर के आओगे, साथ-साथ जूते लेकर के आ रहे हो और उसमें सोल बना रहे हो, उसमें जो है बाकायदा कैविटी क्रिएट कर रहे हो और इन सबको लेकर के तुम निकल रहे हो एक साथ। घर वालों को जरा सा भी इसका इल्म नहीं।
सो क्या कोई महल है कि किसी भी कमरे में कोई भी कुछ कर रहा हो और घर वालों को मालूम नहीं हो? इसका मतलब है ये सब मिली भगत, ये लोग सारी चीजों को ये लोग जान रहे थे। क्या नीलम के परिवार वालों को मालूम नहीं कि ये घूम घूम के किसान आंदोलन में भाषण दे रही है सरकार के खिलाफ, देश के खिलाफ, वो जहर उगल रही है लोगों को? तो ये जो पूरा का पूरा नेटवर्क पकड़ा गया है, इससे बहुत सारे लोगों को समस्या होने वाली है। और प्रधानमंत्री मोदी ने तो पहले ही कहा कि ये जो लोग इस काम को सुरक्षा में सेंध देने के काम को जो अंजाम दिया है, इसके पीछे गहरी साजिश है और इस तरह के तत्वों को एक्सपोज करना जरूरी है। मतलब प्राइमा फेसी जो अब तक जो इन्वेस्टिगेशन है उससे दो तीन चीजें कि कोर्ट के अंदर जो बातें एजेंसीज कह रही हैं और इनके वकील जो कह रहे हैं कि नहीं भाई बड़ा इनोसेंट है ये लोग, ये लोग तो बेरोजगारी के लिए अपनी आवाज़ उठाने के लिए, डेमोक्रेसी को मजबूत करने के लिए ये कूद पड़े थे, इन दलीलों से जज साहब इत्तेफाक नहीं रखते। जज साहब को लगता है कि ये लोग किसी साजिश का हिस्सा है और इनसे सच्चाई उगलवाना जरूरी है।
बाकायदा जब पुलिस के पास सबूत है तो जज के तो होश उड़ेंगे ही, लेकिन अब पंद्रह दिनों की रिमांड कस्टडी में भेज दिया गया है, अब आगे क्या उम्मीद जताई जाए, इन पंद्रह दिनों में और क्या कुछ हो सकता है?
देखिए, पंद्रह दिनों में और भी छापेमारी होगी। जैसे मैं आपको एक एग्जांपल दे दूं कि जिस तरीके से lalit jha ने अपने वीडियोस को शेयर किए, वहां पंद्रह से बीस लोग इसके संसर्ग में हैं कोलकाता के अंदर। वैसे वैसे लोग जो लोग नॉन वामपंथी हैं, ये जो उमेश पकड़ा गया ये नॉन वामपंथी है, वो जो पकड़े गए सारे लोग, इन लोगों का पूरा क्रेडेंशियल वो वही बता रहा है कि किसी अल्ट्रा लेफ्ट कट्टरपंथ विचारधारा के संगठन से ये लोग जुड़े हुए हैं। और जिस तरह से उसको बचाने के लिए लोग रैलियां कर रहे हैं, जिस तरीके से पार्लियामेंट में बवाल मच रहा है, तो इसका मतलब ये है
पार्लियामेंट में तो बवाल जमकर हो रहा है, एक बार फिर से कई सांसदों को आज निलंबित कर दिया।
भाई निलंबन तो होना ही चाहिए। ये लोग इस देश में कोहराम मचाना चाहते हैं, उपद्रव मचाना चाहते हैं। आप ये बताइए कि ये सारे सांसद खड़े होकर के कह रहे हैं कि हम संघर्ष करेंगे, हम आंदोलन करेंगे। आंदोलन करने के लिए आप संसद में आए हो या जनता की आवाज बनकर के संसद के अंदर अच्छे-अच्छे कानून बनाने की जिम्मेदारी आपको दी गई है? हर चीज में आपको लग रहा है कि भाई हमको आंदोलन करना, भाई आंदोलन करने की आवश्यकता तो उनको पड़ती है कि जिनकी आवाज सरकार तक नहीं पहुंच सकती, संसद तक जिसकी आवाज नहीं पहुंच सकती। आप सांसद हो और आप ये तमाशा कर रहे हो, ये नौटंकी बताया जा रहा है। और कहाँ ये दलाल पत्रकार जो खड़े होकर के इनके साथ, भाई आपको आपके कर्तव्य के बारे में मालूम नहीं, रिजाइन करो, घर जाओ। आपको करनी है मिमिक्री, आप जाओ कपिल शर्मा के शो में।
भाई आंदोलन करना है तो आप सांसद क्यों हो? ये तो वही बात हो गया, केजरीवाल जैसे लोग मुख्यमंत्री बनकर के भी हम आंदोलन करेंगे। भाई आंदोलन करना है, चुनाव मत लड़ो। आंदोलन, भाई आंदोलन किस लिए किया जाता है? आंदोलन तो इसलिए किया जाता है ना कि भाई मेरी आवाज नहीं जाती कहीं, मेरी आवाज उठे। तो सबसे हाईएस्ट जगह कौन सा है? तो पार्लियामेंट है, इससे ऊपर तो फिर यूएन जाओगे क्या? तो पार्लियामेंट में आवाज उठाने के लिए आपको आंदोलन करना पड़ेगा। इस तरह की शब्दावली का इस्तेमाल आप करोगे, आप हो क्या, आपको इसका एहसास ही नहीं है। तो ये जो नार्को एनालिसिस हो रहा है, मैं बार बार कह रहा हूं, कई सारे लोग ये जो आंदोलन आंदोलन कर रहे हैं, कई सारे सांसद इसमें नपेंगे, कई सारे पॉलिटिकल पार्टियां, कई सारे नेता, कई सारे एनजीओ, कई सारे तथाकथित सोशल एक्टिविस्ट, इन सब का चेहरा बेनकाब होगा। एक बार इनको नार्को टेस्ट या साइको एनालिसिस के लिए बाकायदा परमिशन मिलती है, Delhi Police सब कुछ इनसे उगलवा लेगी।
धन्यवाद अपडेट के लिए। तो बड़ी खबर यही है कि जितने भी आरोपियों को अभी हिरासत में लिया गया है उनका नार्को टेस्ट हो सकता है। पुलिस ने आज कोर्ट के अंदर ये बड़ी मांग रखी है। साथ ही पुलिस ने साफ-साफ आज कोर्ट में बताया कि ये एक बहुत बड़ी साजिश का हिस्सा है। पुलिस के पास अहम सबूत है और उन्हीं सबूतों के आधार पर पुलिस ने सभी आरोपियों के रिमांड को मांगा और पुलिस की तरफ से पंद्रह दिन की पुलिस रिमांड में भेज दिया गया है। इस बड़ी खबर में मेरे साथ फिलहाल इतना ही। कैमरा पर्सन अशोक के साथ मैं पूजा, Capital TV.